Hello friends, welcome to our channel. Friends, आज के हम वीडियो में स्पेशली डिस्कस करेंगे UP DELED second batch plus fourth batch result से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन। जैसे कि फ्रेंड्स, आप कल से बहुत ज़्यादा परेशान हो रहे हैं अपने रिजल्ट को लेकर और PNP की तरफ से आपको खबरें भी कुछ मिल रही होंगी, लेकिन अभी तक रिजल्ट जो है आपका डिक्लेयर्ड नहीं किया गया। तो अब खबरें जो निकल के आ रही हैं आपको इस वीडियो में बताई जाएंगी और बहुत सारे कैंडिडेट ये सोच रहे हैं भैया कि आज जो रिजल्ट है वो आपका नहीं आएगा और हम ये पचपन परसेंट लगेगा, ऐसा क्यों? क्योंकि फ्रेंड्स आपके कमेंट्स हमने देखे और बहुत सारे कैंडिडेट ये बोल रहे थे कि जैसे थर्ड बैच का रिजल्ट आया है उसको देखकर बहुत ज़्यादा डर गए हैं हम। और क्योंकि सारे कैंडिडेट्स मतलब जितने भी कैंडिडेट्स थे उनकी तैयारी थी फर्स्ट बैच का, फर्स्ट बैच का एग्जाम न कराकर सेकेंड बैच का एग्जाम कराया गया है, इसीलिए कैंडिडेट और ज़्यादा डर, डर रहे हैं क्योंकि उनकी जो सेकेंड बैच की प्रिपरेशन थी वो कहीं ना कहीं बहुत ही कम थी और फर्स्ट बैच की जो तैयारी थी। अब बात यहाँ एक और आ जाती है, अगर सेकेंड बैच में बैक लगेगा तो फर्स्ट बैच पर भी इफेक्ट पड़ेगा, तो इसलिए आप सभी और ज़्यादा डर रहे हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, आप सभी को परेशान नहीं होना है। अगर कापियों में देखिए, आप कापियों के मूल्यांकन से रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन आ रहा था तो आप इसको लेकर परेशान मत होइएगा। स्क्रूटनी का फॉर्म आता है और अगर PNP की तरफ से कोई गलती की गई है इस बारी तो PNP जो है बैकफुट पर होगा। क्या है पूरी इन्फॉर्मेशन हम जानेंगे इस वीडियो में। अभी आप अगर वेबसाइट पे जाएंगे तो आप देखिए क्या दिखा रहा है रिजल्ट 2020, क्योंकि PNP की तरफ से ये कहा गया है कि भैया 15 तारीख तक आपका जो रिजल्ट आ जाएगा, लेकिन अभी तक जो है आपका रिजल्ट नहीं आया है। अगर आप जाकर देखेंगे तो अवेलेबल सून या फिर नोटिफी सून दिखा रहा है ऐसे करके, ठीक है। ये आप फोर्थ बैच पर देख लें, मतलब जितना भी है। अब देखिए फ्रेंड्स, अब आपके मन में है कि देरी क्यों हो रही, इसी बात को लेकर जो भी डीएलएड के प्रदेशाध्यक्ष हैं वो पहुंचे हैं PNP, ठीक है, और वहां पहुंच गए हैं और जल्द ही आपको ये इन्फॉर्मेशन दे दी जाएगी कि भैया देरी क्यों हो रही है, क्या पूरा प्रोसेस है, आखिर इतना लेट क्यों हो रहा है। आप अपनी बात, और आपने देखा होगा PNP अगर कोई भी बात करता है तो उस पर वो खरा नहीं उतरता है। इसी बात को लेकर प्रदेशाध्यक्ष जो कि प्रशिक्षुओं के हक में हमेशा जो है आ, खड़े रहते हैं, वो पहुंचे हैं अब PNP और वहां से इंफॉर्मेशन आपके लिए कलेक्ट किए जाएंगे। तो बने रहिए चैनल के साथ और जैसे ही कोई इन्फॉर्मेशन आता है तो देखिए आपको कम्युनिटी बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया जाएगा या फिर आपको वीडियो भी प्रोवाइड कर दी जाएगी, ठीक है।
तो आप अपने रिजल्ट को लेकर परेशान मत होइएगा। और जो भी कैंडिडेट ये सोच रहे हैं कि भैया हम तो क्या ही कहें रिजल्ट को लेकर, तो आप सभी परेशान मत होइए, आप सभी पास होंगे। अगर आपको लगेगा कि भैया रिजल्ट में कोई ख़राबी है तो आप सभी को तब भी परेशान नहीं हो, होना है। अगर बैक भी लगता है लेकिन आपके नंबर जो है ज़्यादा थे फिर भी, तो आपका स्क्रूटनी का फॉर्म आएगा, सिंपली आप फिलअप करिएगा, कोई दिक्कत आपको नहीं होगी। सारी इन्फॉर्मेशन आपको स्टेप बाय स्टेप दी जाएगी और जैसे ही रिजल्ट आएगा आपको लिंक प्रोवाइड कर दिया जाएगा। आप सभी को बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है। तो अभी के लिए इतने इतना ही। चैनल के साथ जुड़ जाइए। चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा कैंडिडेट को शेयर करिए ताकि वो परेशान ना हो। रिजल्ट आपका आएगा। और देखिए फ्रेंड्स, PNP का जो रिजल्ट होता है कहीं ना कहीं रात में ही जारी किया जाता है, ठीक है। और ई पेपर वाले भैया ने भी इससे रिलेटेड कोई इन्फॉर्मेशन पब्लिश नहीं किया, तो आप सभी परेशान मत होइएगा, दस बजे तक इंतज़ार करिए, ठीक है। बाकी देखते हैं क्या इन्फॉर्मेशन आता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, take care.